नमस्कार दोस्तों, Online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। सत्तर शब्द प्रति मिनट की गति से लीगल डिक्टेशन शुरू होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। संक्षेप में दावा हाजा के तथ्य इस प्रकार हैं कि वादीगण द्वारा विरुद्ध प्रतिवादी घोषणा एवं स्थायी निषेधाज्ञा हेतु यह वाद दिनांक सत्रह आठ दो हज़ार सत्रह को इस आशय का प्रस्तुत किया गया कि वादीगण ग्राम कुराड़ा के मूल निवासी हैं तथा इनकी रहवासी भूमि ढाढ़ी ग्राम कुराड़ा में है, जिसमें पिछले 40 वर्षों से अपने पिता के समय से ही कच्चे पक्के मकान बनाकर रहते हैं। ग्राम कुराड़ा की सीमा में वादीगण के खातेदारी का खेत मय कुआं है तथा कच्चे पक्के मकान बने हुए हैं, जो भकरी रोड पर आया हुआ है। उक्त रोड से पश्चिम दिशा में एक कच्ची नाडी के पश्चात उक्त ढाडी है, जो कि मकान वादीगण के खातोदारी खुदा खेत में ढाडी बनी हुई है। वादीगण के मकान दक्षिण दिशा में बने हुए हैं तथा उक्त मकान के पश्चिम में एक मजार जिसमें अपने पूर्वजों को दफनाया है। प्रतिवादी संख्या जीरो एक से जीरो तीन ने उक्त मकान के ऊपर एक रास्ता कायम करने के उद्देश्य से उक्त वादीगण के मकान को तोड़फोड़ कर रास्ता कायम रास्ता करने के उद्देश्य से वादी को प्रतिवादी संख्या जीरो तीन द्वारा बार बार ऐलानिया धमकियां दी गई। वादीगण के मकान के पीछे दक्षिण दिशा में एक खेत हुक्माराम बावरी का है तथा वादीगणों की भूमि के खसरा नंबर एक हज़ार पचानवे रकबा जीरो दशमलव जीरो एक जीरो जीरो हेक्टेयर गैर मुमकिन बेरा तथा खसरा नंबर एक हज़ार छियानवे रकबा तीन दशमलव चार शून्य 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 हेक्टेयर, जिसमें उक्त खेत के पूर्व दिशा की सीव पर हिस्से में रहवासी की ढाढ़ी है, जिसमें दक्षिण में मुख्य डोल पर पिछले चालीस वर्षों से मकान बने हुए हैं। प्रतिवादीगण को मकान के ऊपर से रास्ता निकालने का कोई कानून अधिकार नहीं है। वादीगण के पूर्व दिशा में एक नाड़ी बना हुआ है, उसके बाद वादीगण की खातेदारी सुदा खेत शुरू होता है। वादीगण की ढाढ़ी में मकान तोड़कर रास्ता निकालने की धमकी प्रतिवादीगणों के द्वारा बार बार दी जाने पर बिनाया दावा ग्राम कुराड़ा में उत्पन्न हुआ। अंत में वादीगण के पक्ष में बर खिलाफ प्रतिवादीगण मकान जो दक्षिण दिशा में स्थित है, मकान को नहीं हटावे, ना ही कोई तोड़ फोड़ करे, ना ही कोई रास्ता ढाढ़ी में कायम करने घोषणा की डिक्की फरमाई जावे व स्थायी निषेधाज्ञा की वादीगण दक्षिण दिशा के मकान में कोई तोड़फोड़ ना करे एवं वादीगण के पक्ष में अन्य कोई अनुतोष पक्ष में हो तो अता फरमाए जाने का निवेदन किया। पैरा। उक्त वाद पत्र का प्रतिवादीगण संख्या जीरो एक लगायत जीरो तीन की ओर से जवाब इस आशय का प्रस्तुत किया गया कि प्र, कि वादीगण के मकान उक्त खेत में अलग अलग जगह बने हुए हैं। खसरा संख्या एक हज़ार छियानवे में मौके पर तीन जगह घर बने हुए हैं। खेत की दक्षिणी सीव के पास बाद में बनाया हुआ घर है। स्टॉप।